एक्जाम्स की डेशीट आगी है लेकिन अभी तक कुछ नहीं पढ़ा तो त्यारी कैसे करनी है इन तीन टिप्स से करो फर्स चिप, एनलाइज यो सलेबस एक्जाम्स की त्यारी करने से पहले, ज़स्ट एनलाइज यो सलेबस ज़्यादा मार्क्स वाले चैप्टर या टॉपिक को पहले पढ़ना और फिर बाद में उन टॉपिक्स पे दिहान देना जो कम मार्क्स के है सबसे पहले सारे सब्जेक्ट को डिवाइड करो A, B और C सेक्शन में A सेक्शन में उसे रखो जो इसली कवर हो जाएगा B में उसे रखो जिसमें थोड़ी महनत की जुरूरत है और C सेक्शन में उसे रखना जो आपने अभी तक बिलकुल नहीं पढ़ा है और त्यारी करते समय सबसे पहले A सेक्शन करना फिर B और आखरी में C त्यारी करने के बाद कम से कम एक वर सेंपल पेपर या मौक पेपर की प्रैक्टिस ज़रूर करनी चाहिए लेकिन अगर आपके पास इतना टाइम नहीं है तो कम से कम एक वर आनलाइन जाके उन मौक पेपर को ज़रूर देख लेना क्योंकि ये आपके understanding level को अलग ही level पे पहुंचा देगा